दूध, और ये दूध माँ का दूध अगर होता है तो बच्चे के लिए अत्यंत लाभदायक है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी नवजात शिशु के लिए माँ का दूध रहता है। समस्या ये है कि मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में आज के समय में 70 प्रतिशत से ज़्यादा महिलाएं अपने बच्चों के लिए डिलीवरी के बाद पर्याप्त दूध ही नहीं बना पा रही हैं। अब ऐसे केस में मजबूरी क्या होती है, हमें बच्चों के लिए ख़रीदना पड़ता है बाज़ार से डब्बे वाला दूध, जिसके अंदर आर्टिफिशियल कलर फ्लेवर्स भी मिल सकते हैं, शुगर्स भी मिल सकती हैं, उसमें प्रिजर्वेटिव्स भी मिल सकते हैं, ग्रेन्स को डालकर उनको बनाया जाता है और जिसको लैक्टोज फ्री कह के प्रमोट किया जाता है। जब हम जानते हैं कि इतने सारे केमिकल एजेंट्स डालकर ये दूध हमारे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक नहीं हो सकते, तो क्यों बच्चों को हम ये दूध लगातार दिए जा रहे हैं? पहले से ही हमारे देश के अंदर पुराने समय से अगर माँ बच्चे को दूध नहीं बना पा रही, नहीं दे पा रही है, तो उस केस में ऊँटनी का दूध या बकरी का दूध बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ बनाया जाता है। क्यों बताया जाता है? माँ के दूध के बाद ऊँटनी का दूध और बकरी का दूध बच्चे के लिए डाइजेस्ट करना सबसे ज़्यादा आसान है। इनमें कैल्शियम बहुत होता है, इसलिए हड्डियाँ मजबूत करता है, विटामिन मिनरल से भरपूर होता है। ऊँटनी का दूध, बकरी का दूध हजम बहुत जल्दी हो जाता है और पेट में इन्फेक्शन नहीं होने देता, बच्चों को लूज मोशंस नहीं लगने देता। इनफैक्ट अगर ऐसा कोई केस होता है जिसमें पेट में इन्फेक्शन है तो इन दूध को प्रेफर किया जाता है ताकि उसे ठीक किया जा सके। इतने सारे अनगिनत फ़ायदे हैं और ऊपर से प्राकृतिक दूध प्रकृति ने हमें हमारे बच्चों के लिए अरेंज किया है, जिसे छोड़कर हम डब्बे वाला दूध, आर्टिफिशियल दूध बच्चे को पिलाने की कोशिश करते हैं। तो मेरा आपसे निवेदन है, पास के ऑर्गेनिक स्टोर से संपर्क करें और बच्चों के लिए, नवजात शिशु के लिए या तो माँ का दूध सबसे पहले प्रेफर करें, नहीं तो उसके बाद बकरी का दूध या ऊँटनी के दूध को ही प्रेफरेंस दें। अगर इस तरीके से हम अपने नवजात शिशु का ध्यान रखेंगे तो मुझे लगता है कि बच्चों को हम ज़्यादा बेहतर सेहत देने में हम कामयाब हो पाएंगे। इसी के साथ भारत वंदे मातरम।